अस्सलाम वालेकुम welcome to my channel Huzaifa Gardening. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे ही होंगे, मैं भी ठीक हूँ। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करूँगी, ये देखिए जो आप इतने सारे प्लांट्स देख रहे हैं, ये सारे प्लांट्स मैं शॉपिंग करके लाई हूँ। और ये जो पौधे मिले हैं ना दोस्तों, मेरे सोच से भी ज़्यादा सस्ते दामों में मुझे ये प्लांट्स मिले हैं। और पहली बार मैंने इतने सस्ते प्राइस में किसी भी प्लांट की शॉपिंग की है। तो अगर आप भी इन पौधे के नाम और प्राइस जानना चाहते हो तो वीडियो में एंड तक बने रहें। इससे आपको भी आइडिया हो जाएगा कि प्लांट्स लेने जाते हो तो कैसे लेना है, क्या करना है। तो वीडियो में एंड तक बने रहें और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर कर लीजिएगा। सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है, इसमें कुछ भी पैसा नहीं लगता है। सब्सक्राइब मैं इसलिए बोलती हूँ ताकि मैं जब भी कुछ भी नया वीडियो डालूँ इसकी नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये देखें फ्रेंड्स, ये जो मेरा पहला प्लांट है ये टिकोमा का प्लांट है। और टिकोमा देखिए दोस्तों, ये मुझे फिफ्टी रुपीज़ का मिला है, पचास रुपये का। और ये काफ़ी हेल्दी पौधा है और ये मुझे फिफ्टी रुपीज़ का मिला है। टिकोमा दोस्तों अगर आप लेने जाते हो तो हंड्रेड रुपीज़ से कम नहीं मिलता है ये पौधा। और इसमें बहुत हेवी क्वांटिटी में फ्लावरिंग होती है। इसकी मैं पिक्चर लगा दूंगी, आप लोग देख लेना। और मेरा दूसरा पौधा है, इसे बोलते हैं चाइनीज़ एक्सोरा। इसमें बंचेस में दोस्तों फ्लावरिंग होती है। और ये देखें, इसकी भी मैं पिक्चर लगा दूंगी, फिर आप देख लेना। नर्सरी में क्या होता है दोस्तों, बहुत सारे प्लांट्स होते हैं। नर्सरी वाले भैया ज़्यादा केयर नहीं कर पाते क्योंकि प्लांट्स इतने ज़्यादा होते हैं। वो लोग जो है कितने प्लांट की केयर करें, क्योंकि प्लांट्स ही इतने ज़्यादा होते हैं ना नर्सरी में। तो इसीलिए जो आप घर पे लाते हो, केयर करते हो, तो बहुत ज़्यादा घर पे फ्लावरिंग होती है पौधे पे। तो इसकी भी मैं पिक्चर लगा दूँगी। बंचेस में फ्लावरिंग होती है दोस्तों इस पौधे में। और ये वैरायटी मेरे पास नहीं थी एक्सोरा की, तो इसको बोलते हैं चाइनीज़ एक्सोरा। इसकी हाइट छोटी रहती है, ज़्यादा नहीं बढ़ती है। और ये गमले के लिए बहुत ही बढ़िया और परफेक्ट पौधा है। तो इसका मैं तीन कलर लाई हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये एक पिंक कलर भी है मेरे पास, ये देखें। और ये सब मुझे फिफ्टी रुपीज़ का ही मिला है। उन्होंने मुझे एट्टी रुपीज़ कहा था, पर फिफ्टी रुपीज़ का ये पौधा मिला मिला है। ये एट्टी से हंड्रेड रुपीज़ के ही आसपास ये पौधा मिलता है, पर मैंने अपने नज़दीकी नर्सरी से ख़रीदा है। जैसा कि मैंने आपको बताया था एक बार कि मैं समस्तीपुर से हूँ, बिहार समस्तीपुर से। तो ये देखिए, ये मेरा पिंक कलर हो गया।
ये दो कलर हो गए और ये एक रेड कलर भी है। ये देखिए, इसमें भी छोटे छोटे फूल आए हुए हैं। मैं इनको अच्छे से खाद वगैरह देकर रिपोर्ट कर दूंगी, फिर मैं आपको अपडेट भी दूंगी। इसमें ना बंचेज़ में दोस्तों जब फ्लावरिंग होगी तो ये पौधा बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल दिखेगा। तो इस तरह से मैं तीन प्लांट ixora के लाई हूँ, ये चाइनीज़ ixora के मैं तीन प्लांट लाई हूँ। और मैंने जब इतने सारे पौधे की शॉपिंग की, देख सकते हैं आप, तो ये मनी प्लांट मैं फ्री में लेकर आई हूँ। इसे बोलते हैं, ये पोथोज़ है और ये जो वैरायटी है ना, इसे गोल्डन पोथोज़ बोलते हैं इस वैरायटी को, ठीक है। और ये देखें दोस्तों, आप इतने सारे महंगे महंगे मसाले ख़रीदते हो, जैसे मोटी इलायची हो गई, छोटी इलायची हो गई, दालचीनी हो गई, तो ये पौधा ना अगर आपको कहीं से मिल जाए ना तो इस पौधे को ज़रूर ले आओ नर्सरी से ख़रीद कर। इस पौधे को बोलते हैं all spice plant. इसमें ना हर मसाले की खुशबू होती है। इसके पत्तियों को अगर आप मसल के देखोगे ना, स्मेल करोगे तो हर मसाले की इस, इसमें खुशबू मिलेगी आपको। तो आप मटन चिकन कुछ भी बनाते हो उसमें डालोगे ना, उसका टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। जो बाकी मसाले आप लाकर ख़रीद कर महंगे महंगे रखते हो ना, तो ये ज़रूर लगा लो, ये बहुत ही बढ़िया पौधा है। और इसकी हाइट आप देख सकते हो फ्रेंड्स, बहुत ही मेरा देख सकते हैं, ये जो पौधा है मैं आपको दिखा दूँ, ये देखें, ये है ये प्लांट और इसकी आप हाइट देखो। और ये मुझे बहुत ही सस्ते प्राइस में मिला है। ये पौधा मुझे डेढ़ सौ रुपये का मिला है। इसकी हाइट इतनी ज़्यादा है। <clears throat> ये बहुत सुंदर पौधा है, इस पौधे को भी ज़रूर लगा लो, बहुत ही बढ़िया प्लांट है। तो ये मैं लाई हूँ। और ये देखिए, और एक ये पौधा मैं लाई हूँ, ये है हिबिस्कस, जिसे गुड़हल बोलते हैं। और ये हिबिस्कस की जो वैरायटी है दोस्तों, ये मिनिएचर वाली वैरायटी है, इसे miniature hibiscus बोलते हैं। इसमें छोटे-छोटे साइज़ के फूल आते हैं, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। ये डार्क पिंक कलर है। तो ये वैरायटी मेरे पास नहीं थी तो मैंने इसको भी बाई कर लिया। और ये भी मुझे फिफ्टी रुपीज़ का ये पौधा मिला है। अगर गुड़हल की hibrid variety लेते हो दोस्तों तो हंड्रेड हंड्रेड रुपीज़ से कम नहीं मिलती है, कहीं भी आप ट्राई कर लो। पर ये पौधा मुझे फिफ्टी रुपीज़ का मिला, इसीलिए मैंने बोला कि उम्मीद से ज़्यादा कम दामों में मुझे ये पौधे मिले हैं। और ये देखिए, एक येलो कलर का भी हिबिस्कस मैंने बाई किया है। हिबिस्कस के बहुत सारे कलेक्शन हैं मेरे पास। मुझे हिबिस्कस बहुत ज़्यादा पसंद है। मैं जाती हूँ नर्सरी तो हिबिस्कस ज़रूर लेकर आती हूँ। और विंटर में ये बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करेगा दोस्तों। तो ये देखिए, इसमें कलियाँ भी बहुत सारी बनी हुई हैं। ये येलो कलर के इसमें फूल आएंगे। तो ये ये भी बहुत ही बड़ा सा पौधा है, आप लोग देख सकते हो, देखिए। और ये पौधा भी मुझे फिफ्टी रुपीज़ का ही मिला है। काफ़ी बड़ा पौधा है और हेल्दी प्लांट भी है। तो ये भी मैं पचास रुपये का ही लाई हूँ।
दोस्तों मेरा नेक्स्ट प्लांट है ये ड्वार्फ मधुमालती का प्लांट। मधुमालती बहुत ही सुंदर फूलों वाला पौधा होता है दोस्तों। इसमें भी ना झुमके की तरह इस तरह से फूल आते हैं और गुच्छे में इसमें फ्लावरिंग होती है। इसकी पिक्चर मैं लगा दूंगी, फिर आप लोग देख लेना इसमें कैसे फूल आते हैं। और ये जो वैरायटी है ना दोस्तों, ड्वार्फ वाली वैरायटी है। और इसके मैं दो प्लांट लाई हूँ, एक तो ये हो गया और ये देखिए एक ये है। और मेरा देख सकते हैं पौधा बहुत ही हेल्दी प्लांट है और इसको भी मैं फिफ्टी रुपीज़ का ही लाई हूँ, पचास रुपये का मैं इसको ख़रीद कर लाई हूँ। और पौधे की आप हाइट देख सकते हो और पौधा पौधा देख सकते हो दोस्तों कितना बुशी मेरा ये पौधा है। और ये पौधा भी ना अगर आप लेने जाते हो तो हंड्रेड रुपीज़ के आसपास आपको इस तरह की वैरायटीज़ अगर आप ड्वार्फ वाली लेते हो तो हंड्रेड रुपीज़ वन फिफ्टी के आसपास इस तरह की वैरायटीज़ आपको मिलती है। और इतना अगर आप ज़्यादा हेल्दी पौधा ले लेते हो तो प्राइस ज़्यादा भी हो सकता है, पर ये मुझे फिफ्टी रुपीज़ का ही मिला है। देख सकते हैं बहुत ही हेल्दी प्लांट है। ये वैरायटी अगर आपके गार्डन में नहीं है तो ज़रूर से ज़रूर लगा लीजिएगा, बहुत ही परफेक्ट है गमले के लिए और गमले में बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में आपको फूल भी देता है ये पौधा। और ये देखें दोस्तों, इन सारे पौधे में मैं एक चीज़ आपको दिखा देती हूँ। ये देखें, ये इस तरह से बास्केट लगे हुए हैं। ये देखें, ये बास्केट है और ये सारे प्ला-, प्लांट्स मैं जो लाई हूँ सभी में लगे हुए हैं। ये देखो फ्रेंड्स, ये देखें इसमें भी ये हिबिस्कस है, हिबिस्कस में भी ये देखें बास्केट लगा हुआ है, देखें। और ये भी देखें फ्रेंड्स, ये भी गुड़हल येलो वाला जो मैंने दिखाया था, ये इसमें भी देखो, ये देखिए फ्रेंड्स ये बास्केट है। और ये देखिए ये येलो हिबिस्कस में भी, और ये देखिए ये दूसरे वाले मधुमालती में भी ये देखें ये बास्केट है, देखें ये इस तरह से बास्केट लगा हुआ है। और बास्केट लगे हुए पौधे को ना कभी भी रिपोर्ट अगर आप इसी तरह से बास्केट लगा हुआ कर देते हो तो पौधा ना आपका कभी भी सरवाइव अच्छे से नहीं कर पाता। कुछ दिन तो आपको लगेगा कि बहुत ही बढ़िया तरीके से चल रहा है, फिर आपका पौधा ना मरने लगता है, ख़राब होने लगता है। तो इसको भी हटाने का तरीका होता है दोस्तों, क्योंकि मैं, मेरे पास तो ऑलरेडी बहुत सारे प्लांट्स हैं, इतने ज़्यादा प्लांट्स हैं ना, मैं तो वीडियो डालती हूँ, आप लोग समझ ही सकते हो कि मेरे पास कितने पौधे हो सकते हैं। तो मैं गार्डनिंग करती हूँ, मेरा काम ही यही है। तो मैं किस तरह से रिपोर्ट करती हूँ कि मेरा पौधा मरता नहीं है, तो इसकी वीडियो मैं बहुत जल्दी लाऊंगी। क्योंकि बास्केट लगे हुए पौधे को ना आप जैसे उसको निकाल कर फिर से रिपोर्ट करते हो और सही से उसका ट्रीटमेंट नहीं करते हो, और तो आपका पौधा ना ज़्यादातर ऐसा होता है ना कि बास्केट हटाने के बाद फिर से जो रूट ओपन हो जाता है ना, तो पौधे के मरने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं दोस्तों। नाइन्टी परसेंट दोस्तों पौधा मर सकता है।
तो इसको किस तरह से हटाते हैं, क्या ट्रीटमेंट करना है। पौधा बास्केट हटाने के बाद भी आपके गार्डन में हेल्दी कंडीशन में चलता रहे तो क्या तरीका है, सही तरीका, वो मैं आप, आपसे ज़रूर से ज़रूर शेयर करूँगी। वीडियो लेकर आऊँगी कि बास्केट किस तरह से हटाते हैं, फिर किस तरह से ट्रीटमेंट करते हैं प्लांट पे कि ताकि आपका प्लांट रिपोर्टिंग शॉक में नहीं जाए। जो आपने रिपो रूट को डिस्टर्ब कर दिया है वो आपका पौधा मरे नहीं इस वजह से। तो किस तरह से करते हैं तो इन इनकी कंप्लीट वीडियो मैं ज़रूर लेकर आऊँगी। तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों कि मेरी ये छोटी सी वीडियो, छोटी सी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को पसंद आई होगी। वीडियो कैसी लगी दोस्तों प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कीजिएगा। फिर मिलती हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ, किसी इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। खुश रहें, अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।